भाग दो ज्यादातर स्टॉक माइकल स्टीन हॉड वेरियंट धारना की अवधारना शेयर बाजार में माइकल स्टीन हॉड की दिल्चस्पी उनके बार मिच्चा से मिलती है जब उनके पिता ने दिया था उसे वर्तमान के रूप में स्टॉक के 200 शेर वो स्थानिय ब्रोक्रेज कार्याले में एक के रूप में हैंग आउट को याद करते हैं कि शोर बूरों के साथ टेकर टेप देख रहा था जबकि उसके दोस्त खेल रहे थे स्टिक बॉल एक बहुत ही उजजवल छात्र स्टाइन होड ने अपनी शिक्षा त्वरित गती से पूरी की 1960 में पैंसिलवेनिया विश्व विद्यालय के वॉटन स्कूल से की उम्र में सना तक की उपाधी प्राप की 19 स्टाइन होड सीधे वॉल स्ट्रीट के लिए रवाना हुए जहां उन्होंने एक शोध सहायक के रूप में अपनी पहली नौकरी की मिबाद के वर्षों में उन्होंने एक वित्तिय पत्रकार और एक शोध विशलेशक के रूप में पदू पर कार्य किया 1967 में घोने एक प्रतिभाशाली विशलेशक के रूप में प्रतिष्था स्थापित की स्टाइन होड और दो अन्य भागीदारों ने स्थापना की स्टाइन होड फाइन और बरकोविट्स की निवेश फं स्टाइन होड पार्टनर्स के पूर्ववर्ती बढ़िया और बरकोविट्स ने 1970 के दशक के अंत में फं छोड़ दी अपनी स्थापना के बाद से 21 वर्षों में स्टाइन होड की फं ने वास्तव में एक उलेखनिय ट्रेक हासिल किया है अभिलेख उस समय के दोरान स्टाइन होड पार्टनर्स ने से अधिक की चक्र वृद्धी वार्षिक वृद्धी दर का एहसास किया है 30 प्रतिशत 20 प्रतिशत लाप प्रोथ साहन शुल्ग घटाने के बाद केवल 25 प्रतिशत से कम तुल नाम में 500 इंडेक्स ने केवल 8.9 प्रतिशत की चक्र वृद्धी वार्षिक वृद्धी दर दर्ज की लाभांश शामिल इसी अवधी के दोरान 1967 में इसकी शुरुआत में फ्रम के साथ 1000 डॉलर का निवेश किया गया था स्प्रिंग 1988 तक बढ़कर 93,000 डॉलर से अधिक हो गया होगा प्रोफेसर इट इंसेंटिव फीज घटाने के बाद रखना उस परिप्रेक्ष में शेयरों की एक टोकरी में निवेश किये गए वही 1000 डॉलर केवल बड़े होंगे 6400 डॉलर लाब कहानी का केवल एक हिस्सा है स्टाइन होट का ट्रैक रेकॉर्ड भी सराहन यह संगत्ता स्टाइन होट पार्टनर्ज ने केवल दो हारे हुए वर्ष देखे हैं दोनों ही मामलों में शुधर घाटा था लाब प्रोथ साहन शुल्क समायोजन से पहले दो प्रतिशत से कम असंख्य द्रिष्टे कोनों का उप्योग करके स्टीन होट का बहतर प्रदर्शन हासिल किया गया है वो दोनों एक लंबी अवधी के निवेशक और एक अल्पकालिक व्यापारी वो शेरों को खरीदने में उतना ही सहज है जितना की उन्हें खरीदना वो फम की पूंजी के बड़े हिस्से को अन्य निवेश वहनों में स्थानांतरित कर देगा जैसे की ट्रेजरी सिक्योरिटीज अगर उन्हें लगता है कि यह सबसे अच्छा निवेश विकल्प है निश्चित रूप से स्टाइन होट पार्टनर्स का ट्रेक रिकॉर्ड कोई एकल प्रदर्शन नहीं है उसके अलावा कौफाउंडिंग पार्टनर्स पिछले कुछ वर्षों में फम ने कई व्यापारियों और विशलेशकों को नियुक्त किया है हाला कि इसमें कोई संदेह नहीं था कि स्टाइन होट स्पष्ट रूप से प्रभारी थे वो फम की समीक्षा करता है पोटफोलियो हर दिन कई बार हाला कि वो फम के व्यापारियों को अपना बनाने की छूर देता है निर्नै स्टाइन होड को एक व्यापारी को अपनी स्थिती को सक्ती से उच्छ ठहराने की आवश्चकता होगी यदि उसे इस बारे में कोई शिकायत है वो पद यदि वो द्रिर्ता से पर्याप्त महसूस करता है तो स्टाइन होड व्यापारी को ओवराइड कर देगा और उसे समाप्त कर देगा पद स्टाइन होड की अत्यधिक छानबीन और फम के पोर्टफोलियो पर नियंत्रण ने उन्हें होने की प्रतिष्ठा दी है काम करने के लिए एक बहुत ही मांग वाला आदमी जाहर है बहुत से व्यापारियों के लिए भी मांग कर रहे हैं वर्षों में फम छोड़ दिया कर रहा है क्याप्टन अहाब ने उसे सोबीकेट के साथ टैग किया हाला की स्टाइन होड का कठिन पक्ष बहुत अधिक है उनकी नौकरी की भूमिका से संबंधित फुटबॉल कोचिंग के रूप में कठोर्ता शायद प्रबंधन में एक गुन है व्यापारियों का समूर मैंने स्टीन होड का कठिन पक्ष कभी नहीं देखा मैंने जिस व्यक्ति का साक्षातकार लिया वो शांत्चित मृदु भाशी धैर्यवान और अच्छा हास्य बेशक हमारे साक्षातकार हमेशा बाजा के घंटों के बाहर आयोजित किये जाते थे स्टाइन होड में हास्य की गहरी समझ है वो एक का रूप धारन करने वाले दोस्तों को कॉल करने के लिए जाना जाता है आयारस एजेंट बजार बंध होने से ठीक पहले दलालों को जान बूज कर फरजी आदेश देते हैं और ज की बातचीत को भी उदारता पूर्वा की यद्व्यंजनों के साथ छिड़का गया है उदाहरन के लिए मालिकाना ड्रेक यह है कि वो निफंगल फंड उत्पादों को कैसे संदर्भित करता है आपके व्यापार दर्शन के प्रमुक तत्व क्या है शब्द व्यापार वो न दिवेश शब्द उतना ही लागू होगा यदि अधेक नहीं में मेरे दिमाग में ट्रेडिंग का तात पर्याख खरीद के समय बिकरी की प्रत्याशा से है उदाहरन के लिए यदि मैं लंबा जाता हूं स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर्स आज रात क्योंकि मुझे उम्मीद ह है कि कल का ट्रेड नंबर इसके लिए बुलिश होगा बाजार और मैं कल अपनी स्थिती बेचने की योजना बना रहा हूं वो है व्यापार मैं जो कुछ करता हूं उसका बड़ा हिस्सा के लिए है अधिक लंबी अवधी और अधिक जटल कारणों से उदाहरन के लिए जब मैं 1981 में डेट मार्केट में गया तो मैंने 20 साल तक उस पद पर बने रहे खैर इस पुस्तक के प्रयोजनों के लिए मैं अभी भी वही कहूंगा जो आप व्यापार कर रहे हैं फिर आप ट्रेडिंग और निवेश के बीच के अंतर को कैसे परिभाशित करते हैं मैं दो प्र माहरन के लिए एक विशिष्ट म्यूच्वल फंड का पोर्टफोलियो मैनेजर हमेशा लंबा रहेगा वो अगर बाजार के बारे में अनिश्चित है वो केवल 70 प्रतिशत निवेशित हो सकता है लेकिन वो हमेशा लंबा होता है दूसरा अंतर यह है कि एक व्यापारी अधिक चिंतित है शेरों में निवेश करने के लिए व्यापारियों और के बीच मेरे अंतर में कोई मूल्य निर्नाई शामिल नहीं है निवेशकों के लिए यह केवल इस पुस्तक के लिए एक निश्चित विश्यगत फोकस बनाए रखने की बात है किसी भी मामले में पर दोनों मायने रखता है मैं निश्चित रूप से आपको एक व्यापारी के रूप में योग्य बनाऊंगा मेरे मूल प्रशन पर वापस जाने के लिए हाव क्या आप व्यापार के अपने दर्शन को परिभाशित करेंगे मेरा खास अंदाज ज्यादातर लोगों से थोड़ का अलग है कॉंसेप्ट नंबर एक वैरियंट है धारना मैं उन धारनाओं को विक्सित करने की कोशिश करता हूं जो मुझे लगता है कि सामान्य बाजार के द्रिश्टे कोन से भिन है मैं उन भिन धारनाओं को तब तक निभाऊंगा जब तक मुझे नहीं लगता कि वे दाहरन दे सकते हैं हम डेड़ साल से कम जिन इंटेक रहे हैं महीनों और महीनों की अवधी थी जब हमने उस थिती में बहुत सारा पैसा खो दिया लेकिन मैं छोटा रहा क्यूंकि मेरे पास ए उनकी दवा टीपीए के भविश्य के बारे में भिन धारना टीपीए को किया जा सकता है रक्त के ठककों को घूलें यह हमारी धारना है कि एक या दो साल में टीपीए एक छोटी दवा होगी जो अधिक प्रभावी दवाओं द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है जिनकी लागत भी काफी कम है संपून का जोर कंपनी इसी एक दवा पर आधा स्टॉक वर्तमान में 27 डॉलर जून 1988 पर है नीचे 65 डॉलर के उच्च स्तर से नवंबर के अंध तक जेनिंटेक 15 डॉलर से नीचे गिर गया था और स्टीन होट स्थिर था संक्षिप्त लेकिन मुझे लगता है कि सामान्य धारना अभी भी है कि जेनिंटेक एक प्रथम श् प्रांती लाने जा रही है जब तक कि मेरा विचार एक भिंधारना है मैं संक्षिप्त रहूंगा यह एक स्पष्ट उदाहरन है लेकिन यह एक सवाल खड़ा करता है मान लीजिए कि आप अपनी वजह से स्टॉक कम करते हैं भिंधारना और स्थिती आपके विरुद्ध जा देगा फिर भी एक पैसे से प्रबंधन के दृष्टि कोन से किसी बिंदू पर स्थिती को कव करना होगा ऐसा प्रतीत होता है जैसे यहां संगर्ष में दो बुनियादी व्यापारिक सिध्धान्त हो सकते हैं व्यापार की दुनिया में कुछ ऐसे शिब बोलेथ मौजूद हैं जो सटीक हो भी सकते हैं और नहीं भी लेकिन मैंने उनका अनुसरन नहीं किया है उदाहरन के लिए एक सामान्य विचार है कि आपको स्टॉक को छोटा नहीं करना चाहिए जब तक कि यहां पहले से ही चरम पर नहों और नीचे शुरू हो जाए कि जब तक स्टॉक पहले से ही नहों जाए तब तक आपको कम नहीं जाना चाहिए उन समस्याओं को प्रति बिम्बित करना जो सभी के लिए स्पष्ट हैं कुछ माइनों में मैं इसे समझ सकता हूं वो हो सकता है शौट स्टॉक के लिए एक सथी रूप से सुरक्षित तरीका है और आप उस द्रिष् से कमाने के लिए बाजारों में आपको खत्रे के रास्ते में आने के लिए तैयार रहना होगा मैंने हमेशा छोटे शेरों की ओर रुख किया है जो पसंदीदा थे और संस्थागत उत्साह के एक बड़े सौदे से समर्थ हित थे सामान्यतया मैं बहुत जल्दी छोटा हो ग दोखिम को ठोड़ा कम कर सकता है लेकिन जब तक मेरा भिन्धारणा अपरिवर्तित है मैं संक्षिप्त रहूंगा अगर मैं गलत हूँ तो मैं गलत हूँ क्या आप यह कह रहे हैं कि जब तक आप बुनियादी बातों को सोचते हैं जैसा कि आप उन्हें समझते हैं है अप आप मुश्किल से लटकेंगे चाहे स्थिती आपके खिलाफ कितनी भी हो? सही, बेशक, अगर यह ट्रेपल भयानक है, तो मैं दबाव को कम करने के लिए स्थिती के आसपास व्यापार कर सकता हूँ थोड़ा सा. मैं कहूंगा, ठीक है, यह भयानक लग रहा है, मुझे खरीदारों के अलावा कुछ नहीं देख रहा है, मैं खरीदारों से क्यूं नहीं जुड़ता, और देखे कि क्या मैं कुछ पैसे कमा सकता हूँ, बोलने के मामले में. मैं खुद को द्विभाजित करता हूँ, मेरे पास मौलिक द्रिष्टे कोन, जिसे मैं अपने दिल में मानता हूँ, लेकिन मैं इसे अल्पकालिक उत्साह से अलग करने की कोशिश करता हूँ और टीवरता मैं बाजार में देख सकता हूँ, तो भले ही मैं उस प्रकार की स्थिती में छोटा हूँ, मैं हो सकता हूँ समय समय पर खरीदार बने। इसके साथ व्यापार कर सकता हूँ, यदि आप किसी विशेश स्टॉक में बहुत नकारात्मक और काम हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि आप मंदी के हूँ उद्योग, क्या आप कभी-कभी उस समूह में एक और स्टॉक खरीद कर खुद को हेज कर सकते हैं आपकी छोटी स्थित आम तोर पर, दूसरी तरफ दूसरे स्टॉक के बारे में आपका ग्यान अपेक्शाकरित कंजूसी होगी क्यूंकि आप इसे हेज के रूप में उप्योग करने के लिए बस पकर रहे हैं, अपने अगर समस्या इतनी बड़ी है कि आपको इसका बचाव करने की आवश्यक्ता है, क्यूं न सीधे समस्या का समाधान किया जाए, पूरी तरह से अलग स्थिती लेना, मान लीजिए कि आप एक प्रेपर स्टॉक कम हैं और प्रेपर स्टॉक हैं गरजन, इसलिए आप इसके खिलाफ एक और प्रेपर स्टॉक खरीदते हैं, घो सकता है कि आपका शॉट शायद अन्य स्टॉक और उपर जाएगा, कौन जाने, यदि आपने कोई गल्ती की है, तो उस गल्ती से निप्टें, इसे मिश्रित मत करो, भिन धारना अव धारना के अलावा, आपके व्यापार के कुछ अन्य तत्व क्या है दर्शन, ऐसा कुछ भी नहीं जो इतना विश मैं स्टॉप लॉस ओडर या इस तरह का उप्योग नहीं करता, मैं खरीदने के बारे में किसी नियम का उप्योग नहीं करता कमजोरी या ताकत पर, मैं ब्रेकाउट या ब्रेकडाउन को नहीं देखता, मैं चार्ट का उप्योग नहीं करता, आप चार्ट का बिलकुल भी उपयोग नहीं करते हैं, चाट मुझे खाली छोड़ देते हैं, वो जैकी मेसन जैसा भाशन पैटन अपनाते हैं, मैं स्टॉक को देखता हूँ, यह एक शांदार चाट है, चाट का आधार इस तरह है, और फिर अगर यह थोड़ा और उपर जाता है, तो लड़का यह है, अस जनातमिक द्रिष्टे कोन से, क्या आप चाट का उपयोग त्वरित और आसान तरीके के रूप में नहीं करते हैं, देखें कि पिछले कुछ वर्षों में स्टॉक ने कहां कारोबार किया है, शेयरों को जितना करीब से देखता हूँ, मुझे मूलिस तर, अपट रेंड, र ऐसा है दस डॉलर से चालीस डॉलर तक चला गया, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्या आपके पास कोई ट्रेडिंग नियम है जिसे आप परिभाशित कर सकते हैं, मुझे एक व्यापारिक सौदे का उदाहरन दें, एक सामान्य उदाहरन हो सकता है, इससे पहले कि मैं किसी पद पर आऊं, मुझे ठीक ठीक पता है कि मुझे कहां मिल रहा है बाहर, यह जरूरी नहीं कि जोखिम नियंतरन नियम हो, यह हो सकता है नहीं, स्टॉप या उद्देश्यों के बारे में मेरे पास कोई नियम नहीं है, मैं बस उन शर्तों में नहीं सोचता, इस बि परने वाला स्टीन होड को कुछ देर से ब्रेक दे रहा है, तंबाकु उद्योग के खिलाफ मुकदमे में निर्नय के समबंध में समाचार, फैसला वापस आ गया है लिगेट समू को छोड़ कर, जिसे 400,000,000 डॉलर का जुर्माना और कोई दंडात्मक हरजाना नहीं देना पड़ा था, को छोड़ दिया गया था, स्टीन होड जवाब देते हैं, तो यह मूल रूप से प्रतिवादियों के बक्ष में थोड़ा सा निर्नय था, मैंने लगभग एक महीने पहले तंबाकु का स्टॉक कम कर दिया था, मेरा तर्क यह था कि यदि वादी जीत गए तो म नहीं हारा था और दूसरे को जीतना वास्तव में अच्छा नहीं होगा समाचार, यह एक भिन धारना का एक उदाहरन है, यह देखना दिलचस्प होगा कि मैं कितना खोता हूँ, क्यूंकि मेरा मूल सिध्धान्त यह था कि यह ज्यादा नहीं होगा, यहां यह है, पढ़ने भी नहीं हारेंगे, इस तरह का एक वाक्य किसी को भी डरा देगा, हमारी चर्चा पर वापस जाते हुए, मान ले कि आपके मौलिक होने के कारण आपके पास स्टॉक कम है, विशलेशन और स्टॉक आपके खिलाफ जा रहा है, जब आपका विशलेशन गलत होगा तो आपको कैसे पता चलेगा क्योंकि आपने किसी अग्यात महत्वपून तत्व की अंदेखी की, खै, वो स्थिती काफी बार होती है, आप एक स्टॉक खरीदते या बेचते हैं और यह उस तरह से कार्य नहीं करता है, जैसा आपको लगता है कि इसे करना चाहिए, मैं अपने पोर्ट फोलियों में कई स्टॉक हैं जो मैं हूँ के लिए सीधित और पर जिम्मेदार नहीं है, उदाहरन के लिए कोई और छोटा है टाइम, इंक, वे कम हैं क्योंकि पत्रे का व्यवसाय घटिया है, और यह है या वो, लेकिन स्टॉक वास्तव में मजबूत काम कर रहा है और दस उपर है प्रतिशत जहां से हमने इसे छोटा किया, मैं टाइम लाइफ के लिए जिम्मेदार व्यक्ति के पास जाऊंगा स्थिती और कई महत्वपून प्रशन पूछें, हमें कुछ ऐसा कब मिलेगा जो होने वाला है दुनिया को आश्चर्य? कब कुछ ऐसा होने वाला है जो इस कमपनी की भावना को कम करेगा अधिग्रहन के लिए परिपक्व है? एक मायने में, मैं पोर्टफोलियो का नकारात्मक मॉनिटर हूँ, अगर किसी पद को लेकर कोई समस्या है तो मैं जाऊंगा इसके माध्यम से बहुत नियमित रूप से, यह मुझे यहां एक करना चाहिए. यदि कोई स्टॉक उस तरह से काम नहीं कर रहा है जैसे उसे उसके मूल सिध्धानतों, पर आधारित होना चाहिए. तो क्या वो इस प्रकार का होगा? मार्केट एक्शन जो बदल देगा आपकी सोच? मैं यह मानने की कोशिश करता हूँ कि व्यापार के दू डॉलर हो गया. जिसने टैक्सोको को बावन डॉलर में बेचा. उसकी धारना थी जो नाटकिया रूप से मेरे से अलग था. यह पता लगाना मेरे उपर निर्भर है कि उसकी धारना क्या है था. क्या होगा यदि आप इसे समझा नहीं सकते? स्पष्टी करन सत ही या गंभीर हो सकता है. लेकिन आप आम तोर पर कुछ प्राप्त कर सकते हैं. आए तंबाकू कमपनियों की स्थिती को लें. बहले इस पर उसके बाद जो खबर आए बंद लग रहा था मन दी. अगर कल और फिर तंबाकू का स्टॉक मामूली रूप से नीचे जाता है ठीक वापस आओ. क्या आप अपनी स्थिती को कव करेंगे? मैं इसे वैसे भी कव करूंगा. मैं समाचार पर स्थिती को कव करूंगा. तो एक बार खबर बाहर हो जाने के बाद, खेल आपके लिए खतम हो गया है. सही. बस यही वजह थी कि मैं छोटा था. ठीक है. यह बहुत ही सरलता से प्र कंडार को कम करना चाहते हैं एक लंबी अवधी की स्थिती के रूप में और बाजार ने आज की खबरों से किनारा कर लिया और उच्छ स्तर पर बंध हुआ कल. क्या आप तब कव करेंगे? यह मेरे कारणों पर निर्भर करता है. अगर मैं तंबाकु कमपनियों से छोटा हो करती है. तो मुझे इसका फाइदा उठाना होगा और कुछ और बेचना होगा. तो आप परवा नहीं करेंगे अगर बाजार उस खबर पर प्रतिक्रिया नहीं करता है जिस तरह से उसे होना चाहिए. जब तक आपने महसूस किया कि संक्षिप्त होने का मुख्य कारण अभी भी मान्य था. हाँ, लेकिन अगर खबर भयानक थी और स्टॉक उपर थे, तो मैं यह समझने की कोशिश करूंगा की क्यूं. कभी-कभी बाजार में अधेक जानकारी है और भिन क्रिया वास्तव में आपको कुछ बता रही है. लेकिन क्या ऐसे उदाहरन नहीं आये हैं जहा आपका विशलेशन पूरी तरह से गलत था? जरूर, और आपने इसे सड़क के नीचे कहीं महसूस किया? हाँ, और जरूरी नहीं कि इतनी जल्दी हो. इस बिंदू पर, स्टाइन होट को एक फोन कॉल आता है जिसमें बातचीत का उनका पक्ष गैर से भरा होता है अनुक्रम पर, उदाहरं के लिए, मुझे एक ब्रोकर का फोन आता है जिससे मैंने लंबे समय से बात नहीं की है. मैं कुछ जूमता हूँ, चारों और कागजात और फिर कहते हैं, ZCU के 30,000 शेर खरीदें, एक और वाक्य को गुंगुनाए, क्या तुमने किया समझे मैंने क्या कहा? नह नहीं, मैं हसता हूँ. यह बिल्कुल सही है, लेकिन यह वैट लग रहा था न? वैसे भी, वो मुझे वापस बुलाता है, और मेरे पास मेरा है सचिव ने कहा कि मैं बात रूम में हूँ. वो फिर से कॉल करता है, उनमत, क्योंकि यह पांच मिनिट पहले है करीब, और मैं अ बजके अठावन मिनिट, एक पर उसे वापस बुलाओ और कहो, क्या तुमने ऐसा नहीं किया? अभी तक आदेश, समस्या क्या है? बस धिककार है. बेशक, वो कहते हैं. मैंने पकर नहीं लिया स्टॉक का नाम, तो मैं उससे कहता हूँ. वो एक और वाक्य बुदबुदाता है. और उसके कहने से पहले रुख जाता है और कुछ. के फंड को अकसर हेज़ फंड के रूप में लेबल किया जाता है क्योंकि यह सामान्य से बहुत अलग तरीके से ट्रेड करता है म्यूचुल फंड. क्या आप हेज़ फंड के अर्थ के बारे में विस्तार से बता सकते है E.W. जोन्स ग्रुप को पहला हेज फंड होने का श्रे दिया गया है. मूल रूप से शब्द एक सटीक अवधारणा को संदर्भित करता है जो अनिवार्य रूप से निमनलिखित कहता है. क्या परहम धन प्रबंधकों के रूप में सावधानी पूर्वक विशलेशन के माध्यम से कर सकते हैं? सटीक निर्णाय लेना है जिसके बारे में कमपनिया अच्छा कर रही है बनाम जो नहीं कर रही है. इसलिए यदि कोई स्टॉक में लॉंग पोजीशन को संतुलित करता है तो शेरों में शॉर्ट पोजीशन के साथ अपेक्शाकृत मजबूत माना जाता था जिसके खराब प्रदर्शन की उम्मीद थी बाजार का जोखिम पूरी तरह समाप्थ हो जाएगा उदाहरन के लिए यदि आप फोर्ड से प्यार करते हैं और जनरल मोटर्स से नफरत करते हैं और हर डॉलर लंबी फोर्ड के लिए आप जनरल मोटर्स के एक डॉलर से कम थे आप अपने पर खो सकते हैं शोट्स लेकिन अगर आपका निर्नय अच्छा था तो आप आगे निकल आएंगे तो ए कि मूल अवधारना हेजफन ने शेयरों को चुनने की क्षमता पर पूरी तरह जोर दिया क्या अभी कोई इस तरह व्यापार करता है नहीं आज खेजफन शब्द कुछ हद तक मिथ्या नाम है शब्द अब एक सीमित को संदर्भित करता है साज्यदारी जिसमें सामान्य साज्यदार को आम तौर पर प्रदर्शन के आधार पर भुगतान किया जाता है जैसा की विरोध किया जाता है अधिक पारम पर एक धन प्रबंधक जिन्हें प्रबंधित परिसम पत्तियों पर भुगतान किया जाता है आम तोर पर के प्रबंधक हेज फंड में पारम पर एक मनी मैनेजर की तुलना में बहुत अधिक लचीलापन होता है और यह वास्तव में है मुख्य तत्व उस लचीलेपन में शौर्ट स्टॉक के साथ स्टॉक खरीदने उप्योग करने में सक्षम होना शामिल हो सकता है विकल्प, वाइदा और इतने पर फेजफंड सामान्य शब्दों में यही होता है लेकिन इसमें भिन्नताएं होती हैं विशे एक बहुत व्यापक सातत्य को कव करता है फेजफंड की मूल अवधारना का क्या हुआ? फेजफंड सन्रचना के लचीलेपन ने कई युआ आकरामकुद्यमियों को आकर्षित किया 1960 के दशक में क्यूंकि इसने उन्हें कम उम्र में अपना खुद का व्यवसाई शुरू करने का अवसर दिया जिस तरह से अन्यता संभव नहीं था वे अद्भुत कहानियों के साथ महान भंडार के समय थे, वहां बहुत सारे स्टॉक थे जो शांदार वृध्धी दिखा रहे थे, जो लोग हेजफंड व्यवसाई में आये थे वे इस विचार के सैधान्तिक व्यवसाई नहीं थे है जिंग, लेकिन अपने स्वयम के मालिक होने और लचीलेपन के विचार में अधेक रुची रखते थे लंबे समय तक बहुत अधेक स्टॉक होना हाला कि उनके पास संक्षिप्थ होने का लचीलापन भी था, लेकिन उन्होंने इसका उप्योग नहीं किया कोई गंभीर तरीका अंग्रेजी भाशा में हेज शब्द का बहुत विशिष्ट अर्थ है, अधेकांश में ये हेज फंड, आप गंभीरता से पूच सकते हैं होने का अर्थ था, और लगु पक्ष का व्यापार करने के लिए एक अमेरिकी विरोधी अंगूठी थी, ये ऐसा था जैसे आप आपदा के लिए नहेत थे, इसलिए उन्होंने इस शब्द का इस्तिमाल करना शुरू कर दिया, वो ठठा करने का लहेजा अपनाता है, पॉम 1960 के दशक में, एक सच्चे हेज़ फंड की अवधारना अपने शुरू आती दिनों की तुलना में अधेक समझ में आ सकती है, हेज़ फंड अवधारना के कोई भी व्यवसाई अपने शुधर रूप में क्यूं नहीं है, क्यूंकि यह एक बहुत ही सीमित तरीका है, एक डॉ दॉलर लंबा और एक डॉलर छोटा होने का आधार कुछ संबंधित एकाई को अप्रभावी रूप से बहुत सारे डॉलर का उप्योग करने की आवश्यक्ता होती है, फोट और जनरल कितने अलग हैं मोटर्स होने जा रही हैं, वे दोनों एक ही व्यापक आर्थे कारकों से प्रभावित हैं, लगाना है तो लंबे समय के लिए कुछ डॉलर और छोटे के लिए कुछ डॉलर, आप दस का एहसास करने के लिए भागयशाली हो सकते हैं एक वर्ष की अवधी में प्रतिशत अंतर, अर्थात, यह मान कर कि आप सही हैं, एक ऐसा समू है जिससे हम जोखिम को बयसर कर दें, स्टॉक इंडेक्स में डॉलर के बराबर संख्या में लंबे समय तक होने के कारण वे अलग-अलग स्टॉक में कम हैं, क्यूंकि वे पार्टी में जो लाते हैं वो है शॉर्ट्स चुनने की विशेशक शमता, यह सबसे नस्दी की चीज है, यह बैठता है कि शॉर्टिंग का सक्रिय रूप से उपयोग किया जाता है, हमारे पास हमेशा कुछ शॉर्ट्स होते हैं, मैं भी अच्छा खर्च करता हूँ, नेट मार्केट एक्स्पोजर और जोखिम के बारे में सोचने और इसके लिए योजना बनाने और समायोजन करने के बारे में सोचने में मेरा समय लगा, 21 वर्षों में मैं यह कर रहा हूँ, यहां हमारे समग्र प्रदर्शन का ओसत लगभग 40 रहा है प्रतिशत, आपका मतलब 40 प्रतिशत नेट लंबा है? हाँ, इसके विपरीट, मुझे संदे होगा कि विशिष्ट म्यूचुल फंडों के सबसे रूडी वादी लोगों ने एक पिछले 20 वर्षों के दोरान 80 प्रतिशत से कम का ओसत एक स्पोज, ओसतन, आप लगभग 40 प्रतिशत शुध लंबे रहे हैं, इसमें कौन सी सीमा शामिल है? मुझे याद है कि एक समय में 15 या 20 प्रतिशत शुध कमी थी, और दूसरी से अधिक होने पर प्रतिशत शुध लंबा, तो आपके पास नेट शौट होने के साथ साथ नेट लॉंग होने का लचीलापन है? हाँ, हमारे दृष्टे कोन के बारे में जिन चीजों पर मैं जोर दूंगा उनमें से एक है बाजार को स्थानांतरित करने के लिए इसका वेश प्रबंधन शस्त्रागार में, आप सामान्य बाजार दिशा के लिए अपना दृष्टे कोन कैसे निर्धारित करते हैं? क्योंकि यह स्पष्ट रूप से एक है आपके दृष्टे कोन का बहुत महत्वपूर्ण तत्व? यह वास्तव में परिभाशा से परे है, सिव तक मैंने मुझे दिया है, तब तक इसे करने के बाद 50 प्रतिशत सही होने के बजाए 51 प्रतिशत सही होने का आवसर? क्या इसका मतलब यह है कि आपकी मुख्य लाब प्रदता नैट के विपरीट स्टॉक? जयन से आती है व्यापक बाजार दिशा में प्रत्याश परिवर् नहीं, मैं थोड़ा मुखर हो रहा था, यह एक प्रतिशत से अधिक बढ़त है, लेकिन यह कोई बड़ा फाइदा नहीं है जैसे समय का अस्सी प्रतिशत सही होना, या उसके निकट आने वाली कोई भी चीज अपेक शाकृत बोलते हुए, स्टॉक बनाम सही बाजार दिशा का पूर्वाग्रा कितना महत्वपूर्ण है आपके समग्र बहतर प्रदर्शन में योगदान कारक के रूप में चयन? जैसा कि मैं पिछले 21 वर्षों को देखता हूँ, सफल गतिविधी का कोई निर्धारत पैटन नहीं है, कुछ में वर्षों से हमने कुछ चुनिंदा शेरों के बल पर विशेश रूप से अच्छा प्रदर्शन किया है अन्य वर्षों में, हमने किया असाधारन रूप से अच्छी तरह से क्यूंकि हम बाजार के दाई ओर थे उदाहरन के लिए, एक नौ साथ तीन, एक नौ साथ चार में, जब बाजार में भारी गिरावट आई, तो हम काफी हद तक उपर थे मुख्यता क्यूंकि हम शुध थे कम, ऐसे और भी समय थे जब हमारे पैसे का बड़ा हिस्सा बॉन्ड में बनाया जाता था मुझे लगता है कि वहाँ एक है इस तथ्य में संदेश की कोई वास्तवे पैटन नहीं है कोई भी व्यक्ति जो सोचता है कि वो इसमें सफलता प्राप्त कर सकता है रैकेट खुद को धोखा दे रहा है क्यूंकि वो बहुत जल्दी बदल जाता है जैसे ही कोई सूत्र किसी के लिए सही होता है समय की लंबाई अपनी सफलता अपनी अपरिहार्य विफलता का भार वहन करती है एक नौ साथ तीन, एक नौ साथ चार में स्टॉक की कम कीमतों के लिए आपको पर्याप्त रूप से किस बात का भरोसा था? मंदी की आशंका, किस पर आधारित? मैंने महसूस किया कि उस अवधी की उच्च मुद्रास फीती दर उच्च ब्याज दरों की ओर ले जाएगी, जो बदले में अर्थ व्यवस्था को धीमा कर देगा क्या आप 1982 के निचलिस तर से पहले की अवधी में शेयर बजार पर नकारात्मक थे? कुआ, उतनी द्रिर्ता से नहीं, लेकिन 1981 और 1982 में, एक ने एक होने से बहुत बड़ी रकम कमाया ट्रेजरी नोट्स में लीवरेज की स्थिती हाला कि कोई भी ब्याज के उदे के अंत की भविश्यवानी नहीं कर सका दरों में समय समय पर यह स्पष्ट था कि जब तक ब्याज दरों में कमी नहीं आती, अन्यक शेत्रों को अपेक्षाक्रिता ना कर शिक जब आप लंबी अवधी के ट्रेजरी प्रतिभूतियों में 14 प्रतिशत प्राप्त कर सकते हैं, तो होने के लिए प्रतिसपर्धी शेयरों को इतना कम बेचना पड़ा जितना वे बेच रहे थे कि यह लायक भी नहीं था इस बात पर ध्यान केंद्रित करना की कौन से स्टॉक को खरीदना है, हाला कि आप शौट साइट पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं, क्या खास्थाव, अवधी कुछ और होने के लिए ब्याज दरों में एक मोर की अनिवार्यता थी सार्थक, यह बस समय की बात थी की बारी, अधिकांश अन्य अवधियों के विप्रीत, यह अवधी एक स्पष्ट यूनिडाइरेक्शनल संदेश था, यू. ट्रेजरी निश्चित आये प्रतिभूतियां अब तक थी समय का सर वोत कृष्ट मूल्य, विरोधा भासी मान सिकता वाले किसी भी व्यक्ति को 1980 के दशक की शुरुआत में ब्याज दरों को देखना पड़ा एक संभावित महान अवसर प्रस्तुत करना. आप जानते थे कि जैसे ही व्यापार संकट में पढ़ने लगेगा फेद को आराम करना होगा. इसके अलावा, हमने पहले ही में एक महत्वपून टॉपिंग देखी थी मुद्रास फीती की दर. तो, पहली के कुछ टुकरे पहले से ही मौजूद थे? हाँ, और वो उतना ही है जितना आप उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि जब वे सब जगा पर होते हैं, तब तक ब विरोधा भासी मान सकता का उलेक करते हैं, लेकिन उस प्रकार की सोच को करने की कोशिश करना उचित हो सकता है, बहुत कम दरों पर शीर्ष चुने. बिलकुल, लोग सोचते हैं कि विरोधा भासी होने का अर्थ है जीत, आखिर कंट्रोवसी क्या है, लेकिन कोई है जो भीर के, खिलाफ जाता है, यह लगभग एक क्लिच है कि भीड हमेशा गलत होती है, तो भीड के खिलाफ खड़े होने वाले व्यक्ति को हमेशा सही होना चाहिए, खैर, जीवन उस तरह से काम नहीं करता, वहां बहुत सारे विरोधा भासी थे जिन्होंने पहली बार ब्याज दरें 8 प्रतिशत तक जाने पर बॉन्ड खरीदे थे समय, और 9 प्रतिशत, और 10 प्रतिशत, बॉन्ड खरीदने वाले लोगों के पैसे का बहुत बड़ा नुकसान हुआ था, उस समय सर्वकाले को च्च पैदावार क्या थी? सैधान्तिक विरोधा भासी होने और इससे निपटने में बहुत महत्वपूर्ण अंतर है व्यवहारिक शर्तें, एक विरोधी के रूप में जीतने के लिए, आपको सही समय की आवश्यक्ता होती है और आपको एक पर रखना होता है उप्युक्त आकार में स्थिती यदि आप इसे बहुत छोटा करते हैं, तो यह अर्थपूर्ण नहीं है, यदि आप इसे बहुत बढ़ा करते हैं, तो आप यदि आपका समय थोड़ा हटकर है तो मिटाया जा सकता है इस प्रक्रिया के लिए साहस, प्रतिबधता और एक की आवश्यक्ता होती है अपने स्वयम के मनोविज्ञान की समझ मुझे लगता है कि आप शायद उस व्यापार में काफी समय से आपके खिलाफ बाजार में चल रहे थे ठीक है, यह किया, यह एक बहुत ही दर्दना कवधी थी, क्योंकि जहां तक अधिकांच निवेशकों का समबंध था, मैं एक एक्विटी निवेशक था मुझे बॉन्ट के बारे में क्या पता था, फेंडरी कॉफमेन का खंडन करने वाला मैं कौन था, दुनिया को कौन बता रहा था कि ब्याज दरे चान पर जा रही है इतना ही नहीं मैं कर रहा था कुछ ऐसा जो पहले से अलग था जो हमेशा निवेशकों के एंटेना को उठाता है विशेश रूप से संस्थागत मानसिकता वाले लोग लेकिन मैं इसे बहुत बड़े आकार में कर रहा था क्या आपने अपनी स्थिती पर सौ प्रतिशत से अधिक का लाब उठाया था? हाँ, एक समय मेरे पास पांच साल की परिपक्वता अवधी में फम की पूंजी का तीन से चार गुना था स्टॉक में, आप एक पुलिस कर्मी है जो आपको बताता है कि आप कितना अनुमान लगा सकते हैं इसे माजिन आवश्यक्ताएं कहा जाता है, लेकिन कोशागार में आप परिपक्वता के आधार पर अपनी खरीदारी का 98 प्रतिशत तक वितपोशित कर सकते हैं इसलिए कोई वास्तविक बाधा नहीं है, जब आपने कोशागार खरीदना शुरू किया और बाजार के निचले हिस्से के बीच की अवधी कितनी लंबी थी, ब्याजदर शिखर मैंने 981 के वसंत में खरीदना शुरू किया, और मुझे लगता है कि 30 सितंबर 1981 को कोशागारों का निचला स्तर गिर गया उस पहली छमाही में आपके खिलाफ दरे कितनी बईी, मुझे याद नहीं है, लेकिन दरों में काफी व्रिधी हुई है विशेश रूप से मेरी स्थिती के आकार को देखते हुए, इस समय तक आप मुख्य रूप से एक स्टॉक ट्रेडर थे यहाँ आपके पहले प्रमुक प्रयास पर कोशागार, आपने पर्याप्त नुकसान उठा कर शुरुआत की, क्या आपके पास स्वयम की अवधी नहीं थी संदेह करना? सभी समय, 1981 की गर्मी मेरे व्यवसाइक जीवन का सबसे बुरा अनुभाव था, कि एक संख्या मैं जो कर रहा था उससे विचार शील, बुद्धिमान निवेशक वास्तव में बहुत नाखुश थे, और मैं ऐसा नहीं था मुझे यकीन है, क्या आप कभी यह कहने के करीब आ मूल सिध्धान्तों में से एक यह प्रतीत होता है कि जब तक आप मानते हैं कि आप मौलिक रूप से हैं ठीक है, आप एक पद पर बने रहेंगे, क्या कोई अपवाद रहा है, अर्थात बाजार जिसमें आपने अपना मौलिक द्रिश्टिकों नहीं बदला, लेकिन नुकस में निफ्टी की उचाई पर विशेश रूप से सच था, फिफ्टी घटना, अक्टूबर 1987 के अपवाद के साथ, वो शायद माई में सबसे खराब अवधी थी निवेश जीवन, उस समय एक सिध्धान्त था कि जब तक कोई कमपनी कायम रहती है औसत धर्मनिर पेक्ष विक से काफी उपर, इस से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने इसके लिए कितना भुगतान किया है, कई ग्रोथ स्टॉक्स ने कई गुना कारोबार किया जो सिर्फ पागल थे, जब हम साथ पर बिक रहे थे तब हम छोटे पोलरोइड गए थे गुना कमाई, जिससे हमने को यह पूचते हुए पाया, इसमें क्या अंतर है? चालीस गुना कमाई और अस्सी गुना कमाई? सैक्योलब पर अलग नंबर लगाकर विकासदर का अनुमान, आप लगभग किसी भी गुनक को सही ठहरा सकते हैं कि लोग इस तरह से सोच रहे थे वो दिन. तो आप उस अव बहुत अधिक गुनकों में चला गया. या अगर आप रुके होते तो क्या आप बहतर होते? अंत में, लगभग सभी मामलों में, मैं इसे बाहर रखना बहतर समझता. आपने उलेख किया कि अक्टूबर 1987 आपके करिया के सबसे खराब बजार अनुभवों में से एक था. जाहर है. आपके पास बहुत सारी कमपनी थी. लेकिन मुझे ये आश्चर्य जनक लगता है कि आप इतने विरोधा भासी हैं. मैं इतनी तेजी से उत्साह के साथ आप एक साल में बहुत लंबे समय तक रहने की उम्मीद नहीं कर सकते थे. क्या हो गई? दरसल, 1987 के वसंत में, एक ने मेरे निवेशकों को एक पत्र लिखा था जिसमें बताया गया था कि मैं क्यूं था सतर्क और बाजार में मेरे जोखिम को काफी हद तक कम कर रहा है. ऐसा करने के बाद मैं सोचता रहा इस बारे में की बाजार उस तर पर व्यापार क्यूं कर रहा था जो एतिहासिक मानकों से बहुत अधिक था. मैं आया था निशकर्ष है कि सर्वोत क्रिष्ट मुद्दा में होने वाली घटनाओं का एक अनूठा संयोजन था अमेरिकी एक्विटी बाजार एक्विटी की मात्रा में लगातार कमी बकाया. रिन के प्रती अधिकोदार द्रिष्टिकोन के साथ मेल खाता है. जब तक बैंकों को आराम था पैसा उधार देने में सक्षम, जंक बॉन्ड बजार अच्छा था. और कॉपरेट प्रबंधकों ने पुनर खरीद देखी उनके शेयरों को करने के लिए सही काम के रूप में मुझे लगा कि एक्विटी कीमतों के लिए एक असामान्य उपर की ओर पूर्वाग्रह होगा. मेरे लिए मौजूद शेयरों के अधिक मूल्य निर्धारन में एक मात्र सबसे महत्वपून कारण था अधिकांश 1987 के माध्यम से. इसलिए महत्वपून प्रश्न था इस थिती को बदलने वाला क्या था? जवाब था मंदी और जब भी वो मंदी आएगी उसका प्रभाव भयानक होगा क्योंकि सरकार के पास इससे लड़ने का लचीलापन नहीं था क्योंकि वे एक प्रतिचिक्रिय से विचलन कर चुके थ विस्तार चरण के दोरान राजकोशिय नीती लेकिन 1987 के पतन के दोरान न केवल अर्थ व्यवस्था थी कमजोर हो रहा था यह मजबूत हो रहा था इतना कि फेद सक्त हो गया मैंने जो अनुमान नहीं लगाया था वो यह था कि कम से नाटकिय घटनाओं का उन पर उतना ही बड़ा प्रभाव हो सकता है बाजार जैसा उन्होंने किया फेड की सक्ती का वास्तविक महत्व क्या था आम तोर पर घो सकता है कि शेर बाजार में 100 या 200 पॉइंट की गिरावट आई लेकिन 500 पॉइंट की गिरावट नहीं आई कि रोश्णी में इतिहास ट्रेजरी कोई अनोखी घटना हो में पीछे मुर कर देखें 19 सक्टूबर के बाद वास्तविक दुनिया का क्या हुआ लगभग कुछ नहीं तो किसी मायने में आपको यह निशकर्ष निकालना होगा कि यह समस्या बाजार के लिए आंतरिक थी ऐसा नहीं था कि बाजार था एक आस्न वित्तिय पराजय या महानमंदी की भविश्यवानी फिर आप 19 सक्टूबर के मूले विराम की चरम प्रकृती की व्याख्या कैसे करते हैं जिस समस्या के कारण 19 सक्टूबर को पतन हुआ वो अपेक्षाकृत मामूली वास्तवे का सयोजन था विश्व परिवर्तन और संस् अत्वर व्यक्तिगत निवेशक और विशेशग्य प्रनाली का महत्व बहुत कम कर दिया गया था क्या आप मानते हैं कि पोर्टफोलियो बीमा ने गिरावट को बढ़ा दिया है पोर्टफोलियो बीमा है स्टॉक पोर्टफोलियो में कीमतों के रूप में जोखिम जोखिम को कम करने के लिए Stock Index Futures की व्यवस्थित बिक्री पतन अधिक विवरन के लिए परिशिष्ट एक देखें यह नए तत्वों में से एक था एक और आपने स्थिर्टा के तत्वों में कमी की थी दूसरी और आपके पास 1980 के दशक की रचनाय थी पोर्टफोलियो बीमा, कारिक्रम व्यापार और वैश्विक परिसम पत्ति आवंटन जो एक यूनिडाइरेक्शनल प्रभाव डालने की प्रवरिती रखता है उसके द्वारा, मेरा मतलब है कि इन रन नीतियों में भाग लेने वाले एक ही समय में खरीदार और विक्रिता होते हैं शेयर बाजार था इसे संभालने के लिए तैयार नहीं थे स्थितिवार, 19 अक्टूबर को आप कहां आ रहे थे? मैं बहुत लंबे समय तक उजागर हुआ, 80-90 प्रतिशत और मैंने दिन के दौरान अपना प्रदर्शन बढ़ाया क्यूं? क्या आप अभी भी तेज थे? मेरा बढ़ता हुआ एक्सपोज इस माइने में पूरी तरह से विप्रीत व्यापार था कि जब बाजार में उतार चड़ाव होता है बहुत बढ़ा कदम, ज्यादा तर समय ये अविचार करना सही है कि बहुत अधिक भावुकता है और उस कदम में उग्रवाद यदि आप भावुकता से थोड़ी दूरी बनाए रख सकते हैं, तो आप ऐसा करते हैं कुआ तो उस दिन मेरी खरीदारी वही है जो मैंने किसी भी 300-400 या 500 पॉइंट डाउन डेपर की होती क्या आप अपनी लंबी स्थिती के साथ रहे? नहीं, मैंने इसे अगले दो महीनों में कम कर दिया गिरावट की भयावहता और आतम विश्वास में असाधारन परिवर्तन जिसने मुझे भी प्रभावित किया मैंने सोचा कि यह बहतर था वापस बैठो और स्थिती में लटकने की कोशिश करने के बजाए मैं बहुत सारी नकदी के साथ पुनर विचार करें क्या आपको लगता है कि लंबे समय तक रहने का आपका मूल आधार? अब मान्य नहीं था मैंने सोचा था कि मैंने उन ताकतों के प्रभाव को कम करके आँका था जिन्होंने बाजार की स्थिर्टा को कम कर दिया था अक्टूबर 1987 के दौरान आपकी प्रतिशत हानी क्या थी? मैं महीने के लिए 20 प्रतिशत से अधिक नीचे था जब आप अक्टूबर 1987 के अनुभव को पीछे मुड़ कर देखते हैं तो क्या ऐसी गलतियां हैं जिन पर आप विश्वास करते हैं से सीखा? एक बहुत अच्छा निवेशक है जिससे मैं बार-बार बात करता हूँ जिसने कहा मैं पार्टी में केवल 20 लाता हूँ 8 साल की गलतियां मुझे सच में विश्वास है कि वो सही है जब आप कोई गलती करते हैं तो कुछ होता है अवचेतन घटना जो आपके लिए फिर से वही गलती करने की संभावना कम कर देती है एक मैं जिस तरह से व्यापार करता हूँ उसके फायदों के बारे में एक लंबी अवधी के निवेशक, अल्पकालिक व्यापारी अशक के रूप में मेरे वर्षों से परे बुद्धिमान बना दिया है विशिष्ट म्यूचूल फंड खरीद और पकड़ के द्रिष्टे कोन का पालन करता है क्या आपको लगता है कि अवधारना है? मूल रूप से एक त्रुटी पूर्ण रणीती? हाँ, हाला कि त्रुटी पूर्ण वो शब्द नहीं है जिसका मैं उप्योग करूंगा मैं कहूंगा कि यह एक रणीती को बहुत सीमित कर रहा है अमेरिकी एक्विटी के दीर कालिक विकास में भाग लेने का उद्देश के माध्यम से भुगतने को तैयार वे अवधी जब एक्विटी में गिरावट आती है ठीक है, लेकिन यह क्षमता के मामले में मेच पर बहुत कुछ छोड़ देता है पेशेवर प्रबंधन यह एक अधूरी रणनीती है, फिर भी, सभी फंडों का विशाल बहुमत उस श्रेणी में आता है मुझे ऐसा लगता है, लेकिन पहले से कम, ज्यादा से ज्यादा लोग मार के टाइमिंग पर ध्यान दे रहे हैं नहीं कि वे इसे बहुत अच्छी तरह से करने के लिए अनिवार्य रूप से योग्य हैं, लेकिन क्यूंकि वे पहचान गए हैं खरीद और पकर द्रिष्टे कोन का क्या अर्थ है जब मैं बच्चा था, तो स्टॉक खरीदना आम सलाह थी डाल इसे एक तिजोरी में और इसके बारे में भूल जाओ आप अब उस तरह की अवधारणा नहीं सुनते हैं हमने खो दिया है लंबी अवधी में विश्वास क्या आपको लगता है कि म्यूचूल फांड उद्योग बदलने वाला है? म्यूचूल फांड उद्योग निश्चित रूप से निवेश करने वाली जनता की सनक के प्रती काफी समवेदंशील है उत्पाद जो समकाली इन जरूरतों को पूरा करेंगे आप हारने की अवधी को कैसे संभालते हैं? जैसा कि इस व्यवसाय में कई अन्य प्रश्णों के लिए सच है, इसका कोई सटीक उत्तर या सूत्र नहीं है, वहां है कुछ भी ऐसा नहीं है जो दूसरों को एक निश्चित दिशा में ले जाने के लिए पर्याप्त रूप से स्पष्ट रूप से व्यक्त किया जा सके दूसरे शब्दों में, एक हारने की अवधी दूसरे से पर्याप्त रूप से भिन हो सकती है, यहां तक स्वयम, कोई सामान्य ज्यान लागू नहीं हो सकता है सही, फंड ट्रेडर के रूप में आपकी शुरुआत कैसे हुई? जब मैं पहली बार 1960 के दशक के अंत में इस व्यवसाय में आया तो मेरी केवल एक विशलेशन आत्मक्रिष्ट भूमी थी, मैं एक था लोएब रोद्स में क्रिशी उपकरण और चक्रिय सामान विशलेशक मेरा व्यवसाय के साथ शुरू हुआ था दो अन्य फेलो जो विशलेशक भी थे जैसे जैसे हमारा व्यवसाय बढ़ता गया, व्यापार और अधिक महत्वपूर्ण होता गया मैं बहुत कम व्यापारिक प्रिष्ट भूमी वाले फम के लिए व्यापारी बन गए पाँच यदि आपके पास बहुत कम अनुभव था, तो आप व्यापारी क्यों बने? मैं शायद अन्य दो की तरह अच्छा विशलेशक नहीं था, उन शुरू आती वर्षों में भी आपने एक व्यापारी के रूप में बहुत अच्छा किया, आपको क्या लगता है कि आपने इसे कैसे प्रबंधित किया अनुभव के लाब के बिना? मेरे पिता जीवन भर जुआरी रहे हैं, हाला कि मैं ऐसे दूर से सही नहीं ठहरा सकता, मुझे लगता है कि एक है इस व्यवसाय में जुआ का तत्व, हो सकता है कि मुझे वो प्रतिभा मेरे पिता से मिली हो, आपने 20 से अधिक वर्षों से शेर बाजार में कारोबार किया ह क्या आपने कोई महत्वपूर नोटस किया है उस दौरान परिवर्तन? 20 साल पहले ट्रेडिंग डैस्प पर बौधिक शक्ती की मात्रा की तुलना में न्यूनतम थी आज संस्थागत व्यापारी आमत और पर ब्रुकलिन के बच्चे थे, जो मुश्किल से बोल सकते थे भाषा, कम से कम पैसा कमाया और बहुत कम विवेक था, तो जब मैंने पहली बार शुरू किया व्यापार, यह एक बच्चे से कैंडी लेने जैसा था मुझे याद है एक बार एक व्यापारी को पैन सेंट्रल के साथ सो, शून्य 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 शेर बेचने की जरूरत थी उस समय, स्टॉक था पहले से ही अध्याय ग्यारह में, अंतिम व्यापार साथ पर था, और विक्रेता ने बोर्ड की जाच करने की जहमत नहीं उठाई मैं छे, आठ पर साथ सो, शून्य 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 शेर खरीदे विक्रेता को स्टॉक की उस राशी को ए, से कम पर बेचने के लिए राहत मिली थी पिछले व्यापार के तहर डॉलर इस बीच, मैंने पलट कर 61.1 पर साथ सो, शून्य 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 शेर बेचे उस कीमत का तीन गुना बेच चुके हैं मैंने उस व्यापार पर आधा मिलियन डॉलर कमाए, और यह मुझे पूरे 12 सेकंड लगे, वो महौल कब तक चला? 1975 में समेकित टेप तक, अब बहुत अधेक प्रतिसपरधा है व्यापार पर लोग डेस्क बहुत उज्वल हैं, एक और बदलाव यह है कि खुदरा खरीदार और विक्रेता बहुत कम हो गए हैं, महात्व बजार संस्थागत हो गया है, व्यक्ती म्यूचूल फण के माध्यम से स्टॉक खरीडते हैं, ब्रोक्रेज, फर्म ग्राहकों के शेरों को इतना नहीं बेचती हैं जितना कि वे उन भयानक म्यूचूल फणों को बेचती हैं और अन्य भयानक चीजें जिन्हें वे वितिय उ वेशक हुआ करते थे अब व्यापारी हो गये हैं, संस्थाएं अब परिभाशित करती हैं खुद को ऐसे उद्यमों के रूप में, जिनका लक्षे रिटन की उच्चतम दर हासिल करना है, जब वे करते थे खुद को लंबी अवधी के निवेशक के रूप में परिभाशित क करें, धर्म निर्पेक्ष भाविश्यवानी करने की उनकी क्षमता में लोगों का विश्वास रुझान बहुत कम हो गया है, 1967 में, ब्रोक्रेज फर्म द्वारा एक रिपोर्ट देखना सामान्य होगा, वर्ष 2000 तक मैकडॉनल्स की प्रती शेयर आये का अनुमान लगाया, उन लोगों ने सोचा कि वे कर सकते हैं लंबी अवधी की कमाई का अनुमान लगाएं क्योंकि कमपनिया, स्थेर और अनुमान धर्म निर्पेक्ष विशलेशन का, 1970 और 1980 के दशक में धर्म निर्पेक्ष विकास प्रवरिती विशलेशन के काम न करने का नहितार्थ संबंधित है ट्रेडिंग के सवाल पर, 1950 और 1960 के दशक में नायक लंबी अवधी के निवेशक थे, आज नायक बुद्धिमान लोग है सुनार जैसे लोग हैं, जो पूनजिवात के गुनों की प्रशंसा करते हैं, वो, गुडिय के लिए मैंने क्या किया, के बारे में बात करता है उन्होंने गुडिया के लिए क्या किया? वो वहां साथ, के लिए था महीने, अपने लिए आठ हरब डॉलर कमाए और ग्रीन मेल लेने के बाद प्रबंधन छोड़ दिया वो गुडिया के लिए उसने जो किया उसके बारे में बात करता है क्योंकि वो असहज है और उसे किसी तरह से जुड़ना पड़ता है खुद कुपून जी वादी प्रक्रिया के साथ उसे और इन अन्य लोगों को इसके बारे में कुतिया और विलाप करना पड़ता है प्रबंधन लेकिन वे अपनी कोहनी से चल रही कमपनियों के बारे में अपने गधे को नहीं जानते हैं उसके साथ कुछ कानूनों के टूटने पर लोगों को वे काम करने की अनुमती दी जाती है जो उन्हें पहले करने की अनुमती नहीं थी आप किन कानूनों की बात कर रहे हैं? अधिग्रहन कानूनों की न्याय विभाग की पुनर्व्याख्या? क्या है और क्या नहीं की परिभाशा एक अधिकारवादी आप आम आदमी को सबसे महत्वपूर्ण सलाह क्या दे सकते हैं? इस व्यवसाय का एक आकर्शन ये है कि कभी-कभी सबसे बढ़ा अज्यानी बहुत अच्छा कर सकता है. उस दुर्भाग पूर्ण है क्योंकि इससे ये आभास होता है कि आपको किसी व्यावसायक्ता की आवशक्ता नहीं है अच्छा करने के लिए. और ये एक महान जाल है. त तो आप प्रतिसपर्धा कर रहे होते हैं उन लोगों के साथ जिन्होंने अपने जीवन का एक अच्छा हिस्सा इसी प्रयास में समर्पित कर दिया है. कई में रुख. ये पेशेवर आपके व्यापार के विप्रीत दिशा में हैं और संतुलन पर. वे आपको हरा देंगे. क अंधित शब्द का अर्थ एक क्रेडिट है. मुझे यकीन नहीं है कि मैं औसत दूंगा इस व्यावसाय में पेशेवर. मेरा कहना यह है कि आपके पास यह मानने का एक अच्छा कारण होना चाहिए कि आप हैं शेयरों में निवेश. के लिए काफी बहतर रिटन हासिल करने चा रहे हैं. यदि आप 9 प्रतिशत या प्राप्त कर सकते हैं ती बौंड में निवेश करके 10 प्रतिशत और ती बिल में निवेश करके 7 प्रतिशत या 8 प्रतिशत. क्या करना चाहिए व्रिधशील जोखिम को आफसेट करने के लिए आप स्टॉक में आते हैं? शायद भिनाई को कम मत समझो ठीक है और इस शिबोलेत को भूल जाए कि स्टॉक आपको उच्छ दर का रिटन देने जा रहे हैं क्यूंकि वे अधिक जोखिम भरे हैं वो सत्य नहीं है वे अधिक जोखिम भरे हैं इसलिए आपको आश्वस्त होना होगा कि आपको गेम खेलने के उच्छ दर का रिटन मिलने वाला है यह मत समझो कि किसी mutual fund में निवेश करने पर आपको अधिक रिटन मिलने वाला है हाला कि यह सच नहीं है एतिहासिक रूप से शेयर बाजार ने ब्याजदर को महत्वपून रूप से नहीं हराया है रिटन सच है लेकिन इसमें बहुत सारे सांखिय किया मुंबो जम्बो शामिल है और सत रिटन गरना निर्भर करती है प्रारम भिक्तिती पर भारी यदि आप 1968 या 1972 में शुरू करते हैं उदाहरन के लिए संख्याएं बहुत कम दिखती हैं आकरशक अच्छे व्यापार के तत्व क्या है अच्छा व्यापार आपके विचारों का पालन करने के द्रिड विश्वास और के लचीलेपन के बीच एक अजीब और गरीब संतुलन है पहचाने की आपने कब गलती की है आपको किसी चीज पर विश्वास करने की जरूरत है लेकिन साथ ही आप कई बार गलत होने जा रहे हैं आतम विश्वास और के बीच संतुलन विनमरता व्यापक अनुभव और गलतियों के माध्यम से सबसे अच्छी तरह से सीखी जाती है के लिए एक सम्मान होना चाहिए व्यापार के दूसरी तरफ व्यक्ति हमेशा अपने आप से पूछें वो क्यूं बेचना चाहता है? क्या क्या वो जानता है कि मैं नहीं? अन्त में आपको अपने और दूसरों के प्रती बौधिक रूप से इमानदार होना होगा में मेरा निरनय, सभी महान व्यापारी सत्य के साधक हैं स्टाइन होर की भिंधारना मूल रूप से एक विरोधा भासी दृष्टे कोण है लेकिन आप सफल नहीं हो सकते केवल सेंटिमेंट सवे नंबरों या बूलिश सर्वसम्मती के अन्य उपायों का उपयोग करके विरोधा भासी, बजार इतनी आसानी से भुगतान नहीं करते हैं हाला की सेंटिमेंट हमेशा सबसे उपर और बहुत मंदी वाला होता है बॉटम्स पर दुर्भाग्य से अत्यधिक तेजी और मंदी की रीडिंग भी विस्तारित की विशेशता है रुज्छान चाल विरोधा भासी नहीं है, बलकि सही समय पर विरोधा भासी होना है ऐसे फैसले सरल सूत्रों के आधार पर नहीं बनाया जा सकता है सफल विरोधा भासी को फिल्टर करने में सक्षम होना चाहिए सच्चे अवसरों से बाहर स्टाइन होट के फिल्टर बुनियादी, बातों की गहरी समझ का एक सयोजन है और बाजार का समय लचीलापन स्टीन होट के अत्यांत अनुकूल रिटन, जोखिम प्रदर्शन के लिए एक और आवश्यक कुंजी है विशेशताएं यह लचीलापन उसी सहचता से प्रदर्शित होता है जिस पर वो छोटा या लंबा होता है जैसे साथ ही स्टॉक के अलावा अन्य बाजारों में व्यापार करने की उनकी इच्छा, जब उनकी धारणा से जरूरी हो मूल बातें जितनी अधिक चीजें आप टेबल पर लाते हैं, शोटिंग, हैजिंग, बॉन्ड में भागीदारी बाजार वाइदा बाजार व्यापार, और इसी तरह, आप बहतर हैं, वे कहते हैं कई महान व्यापारियों के बीच मैंने जो एक विशेशता देखी है वो है उनकी इच्छा और लेने की क्षमता विशेश रूप से बड़ी स्थिती पर जब वे एक प्रमुख व्यापारिक अवसर का अनुभव करते हैं तंत्रिका और कौशल त्वरक पर सही समय पर कदम रखने के लिए निश्चित रूप से उन तत्वों में से एक है जो अलग करता है असाधारन व्यापारियों के अच्छे व्यापारी 1981 के दोरान ट्रेजरी नोटों में स्टीन होट की भारी स्थिती और 1982 इस विशेशता का एक आदर्श उदाहरन है दोश सिद्धी शायद किसी भी व्यापारी के लिए एक महत्वपून गून है लेकिन यह विरोधा भासी के लिए आवश्यक है व्यापारी स्टाइन होड ने बार बार बड़े पदू को बनाए रखने में अदभुत संकल्प का प्रदर्शन किया है कठिन समय के दोरान जब तक वो आश्वस्त था कि वो अभी भी सही था में उनके द्रिर्ड विश्वास का गवाह 1981 में ब्याज दरों में 6 महीने के चर्मोतकर्श के दोरान अपने ट्रेजरी नोट की स्थिती के साथ रहना न केवल उसके खिलाफ बाजार की चाल से बलकी मनोवे ग्यानिक दबावों के प्रती भी प्रतिरक्षित रहना शेकायत करने वाले निवैशकों के बारे में जिन्होंने करिय के बाद कोशागार में उनके अचानक परिवर्तन पर सवाल उठाया था शेयर व्यापारी इस सब के दौरान स्टाइन होड कायम रहा और यहां तक कि उसने अपनी स्थिती भी बना ली क्योंकि वो आश्वस्त था कि वो सही था उनके द्रिर विश्वास के बिना दुनिया शायद माइकल स्टीन होड के बारे में कभी नहीं सुना स्टाइन होड ने यह भी जोर दिया कि कोई पूर्ण सूत्र या निश्चित पैटन नहीं है बाजार है हमेशा बदलता रहता है और सफल ट्रेडर को इन परिवर्तनों के अनुकूल होने की आवश्यक्ता होती है स्टाइन होड के विचार में जो व्यापारी निश्चित द्रिश्टिकोन खोजने की कोशिश करते हैं वे जल्द या बाद में विफलता के लिए बरबाद हो जाएंगे